नमस्कार, आप देख रहे हैं News24, मैं हूं विपनेश माथुर और Breaking with agenda में स्वागत है आप सभी का। Breaking with agenda में आज चर्चा mafia Atique Ahmed की पत्नी शाइस्ता और गुड्डू बमबाज के फरार होने की और पुलिस सरकार पर उठ रहे सवालों की हम करेंगे चर्चा। क्या शाइस्ता सरेंडर कर देगी या वो देश के बाहर भाग चुकी है? चर्चा तीनों आरोपियों ने किस मददगार के जरिए अतीक अशरफ की हत्या को अंजाम दिया। चर्चा इसीलिए आज की अहम है क्योंकि शाइस्ता गुड्डू बमबाज और साबिर के साथ पुलिस से बचती फिर रही है। आज 55 दिन के बाद भी उसका कोई सुराग पुलिस के पास नहीं है। चर्चा इसलिए भी हो रही है कि अतीक की हत्या करने आए आरोपी सुंदर भाटी और गोगी गैंग किसके संपर्क में थे, ये कानपुर का बाबर कौन था जिसके जरिए वो दिल्ली एनसीआर के गैंग के संपर्क में आए, पंजाब से असलहे मंगवाकर किसने तीनों आरोपियों को दिए, लगातार अस्पताल और कोर्ट की रेकी करने के बावजूद पुलिस उनको पहले क्यों नहीं पकड़ पाई और तीनों आरोपियों के मन में Lawrence Bishnoi की तरह गैंगस्टर बनने की बात क्यों आई और कैसे आई। इसके अलावा माफिया राज खत्म करने के लिए अब माफियाओं की पत्नियों पर भी कानूनी शिकंजा कसता जा रहा है। एक तरफ पचास हजार की इनामी शाइस्ता की तलाश के लिए पुलिस ने दिन रात एक कर रखा है, तो दूसरी तरफ जिस मुख्तार पर 29 अप्रैल को गैंगस्टर एक्ट में फैसला आना है, उसकी पत्नी अफसवा पर भी पचहत्तर हजार का इनाम घोषित कर दिया गया है। तो क्या सरकार माफियाओं के साथ देने वाली उनकी पत्नियों को भी जेल के पीछे भेजने की तैयारी में है? तो आज सवाल यही है कि पुलिस माफियाओं को पहले इतना पैर पसारने का मौका क्यों देती है कि बाद में बरगद के पेड़ की तरह कानून को ही वो आ, आ, ढक लें या डंक मारें, उनको खत्म करने के लिए गोलियों की जरूरत पड़े। सवाल की ये भी उठ रहा है यहाँ पर कि शाइस्ता और अफसा कब गिरफ्तार की जाएंगी। सवाल यह है कि अतीक की हत्या का सच क्या है, तीनों आरोपियों के मिलने का सच क्या है, umesh pal की हत्या का मास्टरमाइंड कौन है। इन सवालों का जवाब मिलना अभी बाकी है। मेरे साथ मेरे
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News24.